हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I S Hindi.
Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस एंड टेक के अलग अलग टॉपिक्स हम यहाँ डिस्कस करते हैं। कल के लेक्चर में हमने पीरियडिक टेबल के ऊपर कुछ क्वेश्चंस किए थे, उससे पहले एटॉमिक स्ट्रक्चर के ऊपर किए थे। आज केमिस्ट्री का एक और चैप्टर है जिसका नाम है physical और Chemical Change. इनके बारे में भी आज हम बहुत सारे क्वेश्चंस देखेंगे जिससे आपको इस टॉपिक के ऊपर भी अच्छे से कमांड हो जाए। तो आज इसके क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, इससे भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इससे भी हम नए नए PYQ और MCQs करेंगे जिससे आपके केमिस्ट्री वाले जो कुछ पोर्शन थे इन पर भी आसानी से कमांड हो सके। तो शुरू करेंगे लेक्चर। इसके अलावा कोई भी डाउट्स आएंगे इन सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड करेंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन दिया है कि which of the following process describe the process of depositing a zinc layer on iron. निम्नलिखित में से कौन सा लोहे पर जिंक की परत जो है जमा करने की प्रक्रिया का वर्णन करता है। मतलब एक ऐसी परत है जिसके ऊपर लोहा है, लोहे के ऊपर हम क्या लगा रहे हैं, जस्ता लगा रहे हैं, जिंक लगा रहे हैं। तो इसकी बात की जा रही है, जिंक को ही जस्ता कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पे ध्यान से कि ये पूछा गया कि इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है। इसको कहा जाता है रस्टिंग, जंग लगना कहते हैं क्या इसको, कि लोहे के ऊपर जिंक लग जाता है, जस्ता लग जाता है। क्रिस्टलाइजेशन कहा जाता है इसको क्या, या गैल्वेनीकरण कहा जाता है। तो इसका आंसर जो सही होगा वो होता है गैल्वेनाइजेशन। जब भी जिंक शब्द आएगा तो याद रखेंगे इसी चीज को गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है और गैल्वेनीकरण कहा जाता है। एक तरीका होता है जिससे हम करोजन से किसी भी चीज को बचाते हैं। करोजन मतलब होता है संक्षारण, तो किसी भी चीज को खराब होने से बचाना। जैसे लोहा जब खराब होता है तो उसको जंग लगना कहते हैं, रस्टिंग कहते हैं। लेकिन कोई दूसरा मेटल अगर खराब हो रहा है तो उस चीज को कहा जाता है आपका कोरोजन या संक्षारण। तो उससे बचाने के लिए जिंक की परत भी लगाना एक प्रोसेस होता है, जिंक लेयर। तो ये जो है प्रोसेस गैल्वेनाइजेशन कहलाता है, गैल्वेनीकरण कहलाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। By dissolving sugar in hot water, अब क्या किया जा रहा है, गर्म पानी में चीनी को घोला जा रहा है। Rita's mother created a concentrated sugar syrup. क्या किया गया, शुगर ली गई, गर्म पानी में मिलाई गई, वो घुल गई। Sugar crystal separated during cooling, this denotes. अब क्या किया जा रहा है, गर्म पानी में चीनी घोलकर रीता की मां ने गाढ़ी चीनी का चाशनी बनाई और ठंडा करने के दौरान चीनी के क्रिस्टल अलग हो जाते हैं। तो ये क्या दर्शाता है? बेसिकली यहां क्या हो रहा था, पहले हमने शुगर गर्म पानी में मिलाई और उसके बाद जो है उसको ठंडा करके उसके क्रिस्टल्स भी अलग कर लिए। तो ये पूछ रहा है क्या ये इरिवर्सिबल Chemical Change है? इरिवर्सिबल होता तो वो शुगर के पार्टिकल फिर क्रिस्टल में क्यों बदलते? तो इरिवर्सिबल जहां आएगा वो तो हो ही नहीं सकता।
ये रिवर्सिबल है और Chemical Change है। तो Chemical Change कैसे हुआ? इसमें कोई कॉम्पोजिशन थोड़ी बदल गई। कॉम्पोजिशन का मतलब कि भाई वो उसका संगठन थोड़ी बदल गया। पानी तब भी था, पानी अब भी है, शुगर तब भी थी, शुगर अब भी है, तो बदला क्या? कुछ भी नहीं बदला। तो ये एक तरीके का क्या है, physical change है, दैट इज रिवर्सिबल, जो आसानी से परिवर्तित हो गया। तो भौतिक परिवर्तन जो प्रतिवर्ती है, ये चीज इसके अंतर्गत से निकल कर आती है। देखते हैं अगला question, which of the following is, is to blame for ships rusting despite being painted. Paint किए जाने के बावजूद जहाजों में जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी चीज जिम्मेदार है? अब जहाज तो पानी में चलते हैं, तो भाई उसके लिए क्या जिम्मेदार है? Impurities present in sea water, समुद्री जल में मौजूद अशुद्धियां, समुद्री जल में समुद्री जीवन, मरीन लाइफ, जो मरीन लाइफ होती है सी वाटर में कि वहां बहुत सारे जीव रहते हैं, उनके कारण जंग लगने लगती है, या salt present in sea water, या ऑल ऑफ द अबव। तो देखा जाए तो इसका सही आंसर होगा समुद्री जल में मौजूद लवण, जो आपका नमक होता है, सॉल्ट्स होते हैं जो आपके सी वाटर के अंदर मिलते हैं, समुद्री जल के अंदर मिलते हैं, वो एक बहुत बड़ा कारण होते हैं जिसके कारण जो जहाज, बड़े-बड़े जहाज जंग खा जाते हैं। Which of the following gas absorbs harmful ultraviolet radiations coming from the sun? निम्नलिखित में से कौन सी गैस सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है? तो याद करिए किस, कौन सी लेयर जो है हमारी डिप्लीट हो रही है, तो ओजोन लेयर को कहा जाता है कि ओजोन जो है ये पराबैंगनी किरणों के कारण जो है खराब होता है। ओजोन को फॉर्मूले में लिखा जाए तो क्या बन जाता है, ओ थ्री, तो इसका आंसर हो जाएगा ओ थ्री, मतलब ओजोन की बात कर रहे हैं हम। अगला question, which of the following properties is, is not change in a physical change. निम्नलिखित में कौन सा गुण भौतिक परिवर्तन में परिवर्तित नहीं होता? अब देखा जाए तो भाई physical change क्या होता है, जो भौतिक तौर पर अगर किसी चीज का कलर चेंज हो जाए तो वो physical change, उसका साइज चेंज हो जाए तो वो जो है Chemical Change, शेप चेंज हो जाए तो भी उसका physical change, लेकिन कॉम्पोजिशन बदल जाए तो वो क्या हो गया, वो हो गया एक तरीके का Chemical Change. मतलब संयोजन जो है वो एक तरीके से क्या है, एक तरीके से रसायन परिवर्तन है या रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि वो Chemical Change है, क्योंकि कॉम्पोजिशन ही बदल गई। जैसे वाटर को ले लो एच टू ओ, तो अगर हम देख रहे हैं कि भाई पानी है, पानी आइस में बदला तो भी एच टू ओ, वाटर में बदला तो भी एच टू ओ, वेपर में बदला तो भी एच टू ओ, तो क्या नहीं बदला इसके अंदर? इसके अंदर कॉम्पोजिशन नहीं बदली। अगर इसकी कॉम्पोजिशन ही बदल गई तो वो तो पानी ही नहीं बचा, तो फिर तो वो क्या हो गया, वो एक तरीके का Chemical Change हो गया। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a characteristic of burning. निम्नलिखित में से कौन सा जलने का गुण है? कोई भी चीज का दहन, बर्निंग में क्या होता है? It is accompanied by the production of heat, ये गर्मी के उत्पादन के साथ है।
कहीं पे भी अगर आप आग लगती है तो गर्म तो होता ही है, तो ये तो ठीक है। O two is required for burning, जलने के लिए O2 की आवश्यकता, मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही आपका आग लगती है। ये चीज़ आपने बचपन में करके देखी होगी कि भाई ये कैंडल जलाया, कैंडल को ऊपर से किसी ग्लास रख दिया तो वो बुझ जाती थी, तो ऑक्सीजन भी चाहिए होता है। Burning is a chemical change, बिल्कुल बर्निंग जो है, दहन क्या है, एक तरह का रासायनिक परिवर्तन है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, ऊपर के सभी इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following chemical is responsible for making lime water milky. निम्नलिखित में कौन सा रसायन चूने के पानी को दूधिया बनाने के लिए जिम्मेदार होता है? तो ये याद रखेंगे कैल्शियम कार्बोनेट होता है, C A C O three. Calcium carbonate की जब बात करते हैं तो उसके साथ ये जुड़ा होता है। If you leave a piece of iron out in the open for a while, it will develop a brownish film. What is the name of this brownish substance? यदि आप लोहे के टुकड़े को थोड़ी देर के लिए खुले में छोड़ देते हैं तो उस पर भूरे रंग की परत बन जाएगी। इस भूरे पदार्थ का नाम क्या है? उसको धूल कहेंगे, उसको जंग कहेंगे, उसको धूल और जंग दोनों कहेंगे, या उसको भूरी रेत कहेंगे। तो बेसिकली जब भी आयरन इस तरीके से होता है तो उसको जंग कहते हैं, जंग लग जाती है उस पर, आपका रस्टिंग होती है। तो डस्ट नहीं है, वो रस्ट है। Which of the following is a physical change? निम्नलिखित में कौन सा भौतिक परिवर्तन है? अब देखिए भौतिक परिवर्तन को समझने के लिए ये है कि भाई भौतिक परिवर्तन वो चीज होती है physical change जिनको ए से बी और बी से ए होने में कोई भी तरीके की दिक्कत नहीं है। जैसे पानी था, आइस में बदल गया, आइस पानी में बदल गया, तो क्या है, एक physical change है। लेकिन जब कॉम्पोजिशन ही बदल जाए, मतलब कि कुछ एक नई चीज मिल जाए आपको, तो वो होता है Chemical change. तो अब देखो formation of a salt from acid and base. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका अम्ल और क्षार रिएक्ट कर रहे हैं, एसिड में कोई बेस मिल रहा है और उससे सॉल्ट और वाटर बन रहा है। तो ये एक तरीके की क्या रिएक्शन है, ये एक तरीके की केमिकल रिएक्शन है। दूसरा, formation of a manure from leaves, पत्तियों का खाद का निर्माण। अब पत्तियों से खाद बन सकता है, लेकिन खाद से क्या पत्तियां बनेंगी? नहीं बनेंगी। इसके अलावा राइपनिंग ऑफ फ्रूट, अब एक फल का पकना, फल पक चुका है तो क्या उसको कच्चा किया जा सकता है? नहीं। तो ये सारे एग्जाम्पल Chemical change के हो गए। बचा cutting a log of wood into pieces, लकड़ी के एक लट्ठे को टुकड़ों में काटना। काटना क्या हो गया, वो लकड़ी ही रहेगी ना, कुछ कॉम्पोजिशन थोड़ी बदल गया, यहाँ कोई रिएक्शन हुआ ही नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कटिंग अ लॉग, लकड़ी के लट्ठे को टुकड़ों में काटना। इसके अलावा which of the following is not required condition for rusting to occur, जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी चीज शर्त नहीं है? मतलब जंग किस किस से लगता है, इसमें तीन रीजन तो ऐसे पता चल जाएंगे। तो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, बिल्कुल इससे जंग लगती है। प्रेजेंस ऑफ वाटर, इससे भी रस्ट होती है, जंग लगती है। प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर, मतलब जल वाष्प की उपस्थिति, पानी की उपस्थिति और ऑक्सीजन की उपस्थिति, ये तीनों कारण हैं जिसके कारण किसी चीज के ऊपर जंग लगना या रस्टिंग होता है। लेकिन किसके कारण नहीं होता? CO2 के कारण। इसके कारण होती है ग्लोबल वार्मिंग, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस है ये, तो इससे रस्टिंग नहीं होगी। इससे जो, जो दिक्कत होगी वो पूरे विश्व को हो रही है और वो है आपका green house gas, global warming. What kind of change is the explosion of fireworks? आतिशबाजी का विस्फोट किस प्रकार का परिवर्तन है? अब आतिशबाजी होगी तो बम फटता है या किसी भी तरीके से वहां पे क्या हो रहा है, बर्निंग हो रही है, तो वो एक तरीके का Chemical change हो गया। तो ये एक तरीके का Chemical change है, रासायनिक बदलाव है। तो होप सारे क्वेश्चंस आपको समझने आ गए होंगे अच्छे से। इसकी पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा यहाँ से। और भी कोई डाउट्स आते हैं यहाँ पर आप बता सकते हैं। इसके अलावा भी कोई डाउट लगता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.